Welcome in Akstudy1024 में हूं ए के यादव और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ की एक्सरसाइज 1.1 के क्वेश्चन नंबर 14, 15 एंड 16 का सॉल्यूशन। और इससे पहले मैंने अब तक जितनी वीडियो बनाई है इस चैप्टर की, उन सभी का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर यहाँ पे जो आई बटन होता है यहाँ से भी आप उनको देख सकते हैं। तो पहले मैं क्वेश्चन नंबर 14 रीड कर देता हूँ, फिर बात करेंगे इसके सॉल्यूशन की। देखिए इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया है let L be the set of all lines in X Y plane and R be the relation in L defined as R is equal to L1 comma L2 such that L1 is parallel to L2, so that R is an equivalence relation. Find the set of all lines related to line y is equal to 2x plus 4. मतलब कि इस क्वेश्चन में जो सेट दिया हुआ है वो है L, और ये L किस चीज का सेट है? ये है set of all lines in X Y plane, मतलब वो सारी लाइंस जो एक्स वाई प्लेन में आएंगी उनके सेट को हम बोल रहे हैं L। और जो रिलेशन है उसकी डेफिनेशन दी गई है R is equal to L one comma L two such that L one is parallel to L two, मतलब अगर एल वन एल टू के पैरेलल है तो L one L two relation में आएंगे। ठीक है, तो देखिए इसको हमें इक्विवेलेंस रिलेशन प्रूव करना है, मतलब रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव, तीनों चीज अगर हम प्रूव करेंगे तभी ये इक्विवेलेंस रिलेशन होगी। तो पहले बात करते हैं कि जो रिलेशन है हमारी वो रिफ्लेक्सिव है कि नहीं। रिफ्लेक्सिव के लिए मैंने आपको पिछली वीडियोस में क्या बताया था, यही कि अगर कोई भी एलिमेंट जो सेट को बिलोंग करता है उसका डबलेट यहाँ पे होना चाहिए। ठीक है ना, तो मान लेते हैं for all L one belong to L, मतलब कोई भी एलिमेंट एल वन है जो कि सेट एल को बिलोंग कर रहा है, तो मैं कह सकता हूं कि उसका डबलेट यानी L one comma L one भी रिलेशन में होगा। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि जो डेफिनेशन है वो ये है कि एल वन एल टू के पैरेलल होना चाहिए। तो अगर मैं एल वन की जगह भी एल वन लिखूं और एल टू की जगह भी एल वन लिख दूं, तो पक्की बात है कि एल वन एल वन के तो पैरेलल होगा ही होगा, क्योंकि every line is parallel to itself, her line अपने पैरेलल तो होती है, तो मतलब ये हमेशा बिलोंग करेगा, कोई भी हम यहां से एलिमेंट ले ले जो इस सेट से आता है। तो मैं कह सकता हूं कि जो रिलेशन है वो रिफ्लेक्सिव हो गई। अब बात करते हैं सिमेट्रिक है या नहीं। ठीक है, सिमेट्रिसिटी के लिए क्या होता है कि अगर A one A two relation में बिलोंग कर रहा है तो ए टू ए वन होना चाहिए। उसी तरह से यहाँ पे मान लेते हैं कि भाई अगर L one comma L two relation में बिलोंग करता है, अब देखो अगर ये रिलेशन में बिलोंग करता है तो तभी करेगा जब एल वन एल टू के पैरेलल रहा हो, क्योंकि डेफिनेशन ही वही है। तो हम कह सकते हैं कि अगर ये बिलोंग कर रहा है तो ये इंप्लाई करता है कि जो एल वन है वो पैरेलल रहा होगा एल टू के। अब देखो अगर एल वन एल टू के पैरेलल है तो मैं कह सकता हूं कि भाई एल टू भी एल वन के पैरेलल होगा। ठीक है ना, बात तो एक ही है, चाहे आप ऐसे लिखो चाहे ऐसे लिखो। तो जैसे ही एल टू एल वन के पैरेलल हुआ तो हम कह सकते हैं कि इंप्लाई कर देगा कि एल टू एल वन भी रिलेशन में बिलोंग करते हैं। जैसे ही एल वन एल टू बिलोंग कर रहा था और उसने इंप्लाई कर दिया कि एल टू एल वन भी है, तो हम कह सकते हैं कि जो रिलेशन है वो सिमेट्रिक हो गई, क्योंकि यही डेफिनेशन है सिमेट्रिसिटी की। ठीक है, तो यहां से सिमेट्रिक भी आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं ट्रांजिटिविटी की।
अब देखो ट्रांजिटिविटी के लिए मैंने आपको क्या बताया था पिछली वीडियोस में कि अगर A1 A2 relation में है और A2 A3 भी रिलेशन में है तो A1 A3 relation में होना चाहिए। उसी तरह से मान लेते हैं कि L1 L2 relation में है और L2 L3 भी रिलेशन में है, तो इसका मतलब यहाँ पे जो चीज कॉमन है उसे हटा दो, क्या बचेगा L1 L3। तो हमें L1 L3 भी रिलेशन में है ऐसा दिखाना है। तो उसके लिए हम कैसे क्या करेंगे, देखो यहाँ पे अगर L1 L2 relation में बिलोंग करता है तो ये तभी बिलोंग करेगा जब L1 parallel रहा होगा L2 के, और इसी तरह से अगर L2 L3 relation में है तो इसका मतलब है कि L2 parallel रहा होगा L3 के। तो यहाँ से आप देख सकते हो L1 भी L2 के ही पैरेलल है और L3 भी L2 के ही पैरेलल है। तो हम कह सकते हैं कि जो L1 है और L3 है वो आपस में पैरेलल होंगे क्योंकि ये किसी सेम लाइन के पैरेलल हैं। तो आपको याद रखना है कि if two lines are parallel to same line then they will be parallel to each other. मतलब कि अगर दो लाइंस सेम लाइन के पैरेलल हैं, यहाँ पे L2 L2 same है, तो वो आपस में भी पैरेलल होंगे, इसीलिए L1 parallel to L3 मैंने लिखा है। जैसे ही L1 parallel to L3 आ गया तो हम कह सकते हैं कि L1 L3, ठीक है, बिलोंग करता है रिलेशन में, ठीक है। और जैसे ही L1 L3 भी आ गया तो हम कह सकते हैं जो रिलेशन है वो ट्रांजिटिव है, ठीक है। अब देखो अगर आपने ऊपर से देखा है तो आपको पता लग जाएगा कि रिलेशन जो है वो रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है और ट्रांजिटिव भी है, तीनों चीज प्रूफ हो गई। तो हम कह सकते हैं कि जो रिलेशन है वो इक्विवेलेंस रिलेशन है। अब देखो इसी क्वेश्चन में हमें एक लाइन दी गई थी y equal to two x plus four और हमें बताना था उन सभी लाइंस का सेट जो इससे रिलेटेड है। तो इसको हम कैसे करेंगे, बात करते हैं इसकी। देखो गिवन लाइन क्या है, y equal to two x plus four. तो यहाँ से इसको अगर आप कंपेयर करोगे y is equal to m x plus c से, तो इसका m यानी कि जो स्लोप है वो कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा। और हमें उन सभी लाइंस का सेट बताना है जो इसके पैरेलल हैं। और आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा कि अगर दो लाइंस आपस में पैरेलल हैं तो उनका स्लोप आपस में बराबर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिखा we know parallel lines have equal slope, ठीक है, पैरेलल लाइन के पास इक्वल स्लोप्स होते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हम कह सकते हैं कि वो सारी lines, all lines that are parallel to given line are y equal to two x plus c. मतलब क्या है, आप ऐसे समझ सकते हो कि वो सारी लाइन जो इसके पैरेलल हैं वो है एम एक्स प्लस सी, ठीक है। जहां पर जो इसका स्लोप है वो इसके स्लोप के बराबर होना चाहिए, तो इसका स्लोप कितना है 2, तो यहाँ से m की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 2 आ जाएगी। इस इक्वेशन में m की वैल्यू 2 रखोगे तो कैसा नजर आएगा, y equal to two x plus c, जो कि मैंने यहाँ पर लिखा है, ठीक है। जो c है वो कुछ भी हो सकता है, उससे फर्क नहीं पड़ता। फर्क किससे पड़ता है पैरेलल होने के लिए, m से। तो m की वैल्यू 2 होनी चाहिए क्योंकि गिवन लाइन का स्लोप 2 है, ठीक है। तो ये है वो सारा आंसर जो हमें चाहिए था, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर 14। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की। अब देखो जो क्वेश्चन नंबर 15 है, यहाँ पे हमें एक रिलेशन आर दी गई है जो कि इस सेट में डिफाइंड है, और जो रिलेशन है वो यहाँ पे हमें बताई गई कि रिलेशन के अंदर कौन-कौन से एलिमेंट्स आते हैं। हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चारों में से हमें करेक्ट आंसर सेलेक्ट करना है, ठीक है। मतलब हम क्या करेंगे, पहले चेक कर लेते हैं रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक या ट्रांजिटिव में से क्या क्या चीज है, उसके हिसाब से अपने आप पता लग जाएगा कौन सा आंसर सही है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले चेक करते हैं कि जो हमारा रिलेशन है वो रिफ्लेक्सिव है कि नहीं। रिफ्लेक्सिव के लिए क्या था कि अगर कोई भी, मान लीजिए सेट का नाम ए है, ठीक है, अगर कोई भी एलिमेंट ए बिलोंग करे सेट ए से तो ए कोमा ए रिलेशन में होना चाहिए, ठीक है। अगर ऐसा होता है तो हम बोलते हैं कि वो रिफ्लेक्सिव है। तो यहाँ पर कौन कौन से एलिमेंट है, वन टू थ्री फोर। तो पहले वन के लिए चेक कर लो, क्या वन वन है, वन वन यहाँ पर है, ठीक है। फिर टू है तो क्या टू टू यहाँ पर है, टू टू भी यहाँ पे मौजूद है। थ्री है तो क्या थ्री थ्री है, बिल्कुल थ्री थ्री भी है। फोर है तो फोर फोर, हाँ बिल्कुल फोर फोर भी है, ठीक है। तो यहाँ से देखो रिफ्लेक्सिव तो हो गई, तो इतना तो पता लग गया कि जो रिलेशन है वो रिफ्लेक्सिव होगी, ठीक है। इसके बाद आप चेक करते हैं सिमेट्रिक है कि नहीं। सिमेट्रिक के लिए क्या होता था, अगर ए वन ए टू है तो, अगर A one A two relation में है तो यानी कि A two A three, sorry A two A one भी होना चाहिए, ठीक है ना। ए टू पहले ए वन बाद में, ये इंप्लाई करेगा ऐसा रिलेशन में, तो हम बोलते हैं कि वो सिमेट्रिक है। तो यहाँ पे देखो अगर वन टू है तो टू वन भी होना चाहिए, क्या टू वन है? टू वन तो कहीं भी नहीं है, तो मतलब पक्की बात है कि सिमेट्रिक तो नहीं है, बाकी हमें चेक ही नहीं करना। एक एग्जांपल मिल गया कि नहीं है तो बाकी हम चेक नहीं करेंगे, तो मतलब सिमेट्रिक तो नहीं है। तो यहाँ पर देखो पहला ऑप्शन तो ऐसे ही कैंसिल हो जाता है, इसमें सिमेट्रिक बोला गया, सिमेट्रिक तो नहीं मिली, तो पहला ऑप्शन कैंसिल हो गया। इसी तरह से चौथा ऑप्शन भी अपने आप ही कैंसिल हो जाता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये बोला गया चौथे ऑप्शन में इक्विवेलेंस रिलेशन है, इक्विवेलेंस के लिए रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव तीनों होना चाहिए था। और देखो जो तीसरा ऑप्शन है यहाँ पर बोला गया है कि ये सिमेट्रिक है, ठीक है, तो सिमेट्रिक तो नहीं है, अभी हमने देखा, तो फिर से सिमेट्रिक नहीं है तो ये नहीं होगा। एक ही ऑप्शन बचता है, ठीक है, रिफ्लेक्सिव है, ट्रांजिटिव है, सिमेट्रिक, तो ये सही हो जाएगा। हालांकि हमने सिर्फ यहाँ पे रिफ्लेक्सिव चेक किया, आप चाहो तो ट्रांजिटिविटी चेक कर लो, ठीक है, बट अगर आप चेक नहीं भी करोगे तो यहाँ पे तीन ऑप्शन तो गलती हो चुके हैं, तो पक्की बात है यही ऑप्शन सही होगा, ठीक है ना। बाकी अगर आप करना चाहो तो ट्रांजिटिव चेक कर लेना, ट्रांजिटिव आएगा इसमें, ठीक है। तो अब देखो, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की। जो क्वेश्चन नंबर 16 है, यहाँ पे हमसे फिर से एक रिलेशन आर दी गई है जो कि सेट एन में डिफाइंड है, और यहाँ पर जो आर है वो क्या है, a comma b such that a equal to b minus two, जहां पर बी ग्रेटर देन सिक्स है, हमें करेक्ट आंसर चुनना है। एन का मतलब यहाँ पे क्या है, नेचुरल नंबर, ठीक है, नेचुरल नंबर का सेट को एन बोला गया है। तो यहाँ पर देखो जो रिलेशन है वो कुछ इस तरह से है कि जो ए है वो बी से दो कम है, ठीक है, ए जो है वो बी से दो कम है, यही तो मतलब होता है a equal to b minus two का। तो पहले यहाँ पर देख लो कौन कौन से ए हैं जो बी से दो कम आते हैं। तो यहाँ पर पहला जो होगा उसको ए बोलेंगे, दूसरे को बी बोलेंगे। तो यहाँ पर देखो जो ए है वो बी से दो कम है, तो या तो ये हो सकता है या फिर ये हो सकता है। लेकिन हमें एक और कंडीशन दी गई है कि जो बी है वो सिक्स से बड़ा होना चाहिए, ठीक है ना। तो दो ही चीजें थी जहां पर जो ए था वो बी से दो कम था, यहाँ पे चार से दो कम दो होता है, आठ से दो कम छह होता है, तो इन दोनों में से एक हमारा आंसर होगा। फिर इन दोनों में से कौन सा होगा कैसे फाइनल करोगे, जो बी है वो सिक्स से बड़ा होना चाहिए, यहाँ पे बी फोर है, फोर सिक्स से बड़ा नहीं होता, कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर जो बी है वो एट है, एट सिक्स से बड़ा होता है, मतलब यही हमारा आंसर है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।